बारती किसान यूनियन भानू की पंचायत को लेकर प्रिशासन हो गया रात आठ बजे से सक्रिया रात आठ बजे से जिला प्रिशाशन ने दिये थे विदुत निगम के अफसरों को अधिशा निर्देश अधिक्षन अभियंता राजकुमार सेंग वाधिशासी अभियंता किने देश पर स्टियो हरियों सोनी किसानों के बीच धरना प्रदेशन में समस्यां को सुनने पहुंचे सक्रौली छेतर में किसान पंचायद बुलाई गई थी जिसको लिकर विवाग पुलिस प्रिशासन अलर्ट मोट पर था भारती किसान यूनियन भानू के प्रदेश अध्यक्ष योगिश प्रताप सिंग के अगवाई में पंचायद में निन्ने लिया गया किसानों का शोशन कताई बरदाश्ट नहीं किया जाएगा विजद विवाग पुलिस विवाग तहसिल प्रिशासन अप्री मनमानी पर उतारू है प्रदेश अध्यक्ष योगिश प्रताप सिंग ने कहा कि एटावा तहसिल प्रिशासन के शिकायत है सियम्यों या जतनाज से की जाएगी स्टीयों खरीयम सो निवा स्टीयम राम नायन पुलिसवल के साथ किसान पंचैत पहुंचे और किसानों को आशवशन दिया दो समस्या का समधान होने की बात कही जले सर से रागबिंदर अगरिया की रिपोर्ट पूरी केवल पहले तार थे और तार हटाके केवल लगाई लेकिन केवल वह बच्ट हो गई थी और ट्रास्वारं भी धराब हो गयाता है या क्या है तो उसकी समस्या थी केवल नहीं मिल पा रही थी उपर से अधिकारियों से वारता की फौन से तो उनका जवाब ऐसा नहीं मिला के यहां समादान होगा उसे पंचात रख दी पंचात में वैज्डियों साब आये हैं वहासा अकम दे रहे हैं कि आज केवल आ रही है कल साम तक लाइं चालू हो जाएगी तो मैं ठीक है घ्री समय अंतिक का ओभा हो गहां तो किसान संतुष्ट है मंतर तो commit ये एक मत रहा है लेकिन वैंगे लिए केवल का इंतियाम केवल आ रही है कल तक ने लैन जड़मां पर 12प इससे लोग अंधिरे में रह रहे हैं 10-15 दिन से और बिल विवागोशिक त्समय अगर बिल बकाया हुजा तो कलेक्शन काट ने के लिए चल देते हैं लेकिन जब बिजली नहीं दस दिन से आ रही है उसको कोई नहीं देख रहा है तूबल पर मीटर लगाई आरे है क्या किसानों के टूबल पर मीटर और वो तो देखे जाएंगे का लगाई जा रहे हैं क्या होग आज विजली की संबंद में पंचायद रखी गई थी कि आठ धान से हमारे यहां पर लाइट और ट्रांस भारम ऑफिजली के तारों की समय से आठी उसमें यह यहां पर पंचायद रखी दे वह उसमें एस्टियो साब और जोई साब आगे और और ने के दिया कल तक हम अपने जारू रूप से चालू खरा देंगे तिसे लोग रामें लोग शंतुष्ट थी एकने दीसे गायम में पर लाटनी दी अईसे दस बारत देंसे गरवरती जाए